Hi guys, I hope you are doing well. Okay, तो यार आज बहुत ही खुशी का माहौल है, आप सभी ने देखा होगा 29 तक कितनी सीटें बची हुई है, 15, 19, 18, 17 IIST के अंदर आज फाइनली जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। जिन बच्चों ने रजिस्टर नहीं किया है अपने आप को, वो जाके जरूर रजिस्टर करें IIST spot round admission। यार जो बच्चे सेकेंड राउंड रिवैलिडेशन नहीं किया था वो एलिजिबल नहीं है। ओनली फॉर जो बच्चे वेटिंग लिस्ट में चल रहे थे, यानी कि जिन जो जो बच्चे वेटिंग लिस्ट के अंदर थे, यानी कि जिसने सेकेंड रिवैलिडेशन किया था, या फिर जिन बच्चों को ऑलरेडी सीट अलॉट हो चुकी है, फीस नहीं पे कर पाए, तो उनके पास एडमिशन का कोई मौका नहीं है। यह एडमिशन सिर्फ वो बच्चे ले सकते हैं जो वेटिंग लिस्ट के अंदर थे। फर्स्ट एडवाइस सभी बच्चे ध्यान से सुने, सभी पेरेंट्स, एक मोस्ट इम्पोर्टेंट नोटिस है, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स आती है, ठीक है, इंडिया के अंदर स्पेशली पेमेंट के लिए दो घंटे दिए गए हैं। 99% बच्चे ये ट्राई करेंगे कि अपन गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से पेमेंट कर देते हैं, क्योंकि वहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन आ रहा है। और यार दो घंटे हैं, इतना मतलब पेमेंट गेटवे बिजी रहता है, दिन के अंदर आपको पेमेंट करना है। हंड्रेड नाइन्टी या नाइन परसेंट गारंटी है कि पेमेंट आपका फेल होगा। अगर आपका पेमेंट फेल होता है तो उसके लिए IIST एलिजिबल नहीं है, ये आप बिल्कुल ध्यान से खबर सुने। अगर आपका पेमेंट फेल होता है तो उसके लिए IIST एलिजिबल नहीं है। जब तक आपका पेमेंट सक्सेस नहीं होगा, your seat are not confirm. Okay, और मतलब डॉक्यूमेंट भी है, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फीस जमा होना चाहिए दो घंटे के भीतर। डॉक्यूमेंट आप मतलब जो भी टाइम देर का है, I think पाँच बजे तक का है शायद, ठीक है, तो जस्ट आप देख सकते हैं वहाँ पे डॉक्यूमेंट। लेकिन फर्स्ट एडवाइस यही है कि आपको पेमेंट सक्सेस होना ही चाहिए किसी भी हाल के अंदर। इसके लिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस देना चाहूँगा। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप उससे कर सकते हैं, या फिर आप जो भी आपका नज़दीकी साइबर कैफे है, अच्छा साइबर कैफे, वहाँ पे आप जा सकते हैं। बाई चांस अगर आपका पेमेंट फेल भी होता है तो उनके पास कुछ पैसे होते हैं अकाउंट के अंदर, ताकि वो आपका फीस पेमेंट कर पाए, ठीक है। क्योंकि यार जस्ट ही आपका जोसा के अंदर ऑप्शन जा रहा है, सी एस ए भी अभी कंडक्ट होने वाला, हो सकता है आपने रजिस्टर ना किया हो, रजिस्टर जरूर करें। अगर आपको दो तारीख को मिल जाता है तो पाँच बजे तक विड्रॉ कर देना जोसा वगैरह की जो भी सीटें हैं आपके पास, ठीक है स्टूडेंट। ओके, तो जस्ट आप साइबर कैफे वगैरह में जाएं या फिर अच्छी इंटरनेट बैंकिंग यूज करें, या फिर अपने अकाउंट के अंदर डबल पैसे रखें, ठीक है, क्योंकि चौहत्तर हज़ार रुपये हैं तो मिडिल क्लास फैमिली में ऐसा भी नहीं है कि अकाउंट के अंदर दो दो लाख चार चार लाख रुपए हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे गांव से भी बिलोंग करते हैं, मतलब पुअर फैमिलीज भी होती है, तो यार इतना ये पॉसिबल नहीं है। तो आई एडवाइस फॉर you, सबसे बड़ा जो इश्यू आ सकता है वो आपका पेमेंट का आ सकता है। अगर आपका पेमेंट फेल होता है, साफ साफ लिख कर आपके पास अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो फास्ट इंटरनेट होना चाहिए। वैसे मतलब इतनी ख़राब सिचुएशन नहीं है, लेकिन हाँ जैसे आप एच डी एफ सी का पेमेंट गेटवे यूज करोगे I think, ठीक है, तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम आएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो जस्ट ये बात बिल्कुल क्लियरली ध्यान रखें, ठीक है। और यार Admission process कैसे होगा, जैसे I think आपका जो राउंड है वो दस बजे या फिर नौ बज के कुछ मिनट पे आ जाएगा, ठीक है। तो दस बजे मान सकते हो, तो बारह बजे तक आप फीस पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। और फिर साढ़े बारह बजे फिर से आपका एक राउंड आएगा, सेकेंड राउंड जिसे बोल सकते हो, तो उसकी फीस जो है आप साढ़े बारह से लेकर दो तीस यानी कि ढाई बजे तक पे कर सकते हो। फिर आपका एक राउंड जो है वो तीन बजे आएगा और उसकी फीस आप जो है पाँच बजे तक पे कर सकते हो। तीन राउंड आएंगे दो दिसंबर को, ठीक है। अगर आपको लग रहे हैं चांसेस है तो दस बजे ही जाके अपने साइबर कैफे वगैरह वगैरह में बैठ जाए, अपना फीस का इंतजाम कर रखे। अगर आपको सीट मिलती है तो जचा के पेमेंट करो उसका, ठीक है। और जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो फीस इंस्ट्रक्शन साफ साफ कहा है इसने कि किसी को भी फीस का मतलब दो घंटे से ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। देख सकते हो चौहत्तर हज़ार चार सौ पचास रुपये, S C S T P W D के लिए ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये ऐसे कुछ है, ठीक है। और जस्ट ये कुछ सर्टिफिकेट्स हैं, जस्ट केयरफुल ध्यान से देखें। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ मार्कशीट, ओके, और कास्ट सर्टिफिकेट, ट्रांसफ़र और माइग्रेशन सर्टिफिकेट। अब बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है, बहुत सारे बच्चे क्वारी कर रहे हैं भैया ट्रांसफ़र माइग्रेशन क्या होता है। ट्रांसफ़र तो पता होता है लेकिन माइग्रेशन क्या होता है, और एक करेक्टर सर्टिफिकेट भी होता है, वो भी बता देता हूँ आपको, ठीक है। करेक्टर का मतलब होता है कि आपका चरित्र, जैसे आप किसी भी कॉलेज, इंस्टीट्यूट, स्कूल के अंदर पढ़े हो तो आपका कैसा चरित्र था, कैसा आपका बिहेवियर था, कैसा आपका करेक्टर था, तो वो यार कॉलेज वाले या फिर आपके स्कूल इंस्टीट्यूट वाले बना के देते हैं कि बच्चे ने कोई अनअवॉइडेबल एक्टिविटी, गलत काम तो नहीं किए, कॉलेज में किसी को परेशान तो नहीं किया, तो वो उसके अंदर जनरली अच्छा ही लिख के भेजते हैं कि अच्छा चरित्र है बच्चे का, करेक्टर ठीक है, तो उसको करेक्टर बोलते हैं। ट्रांसफ़र का मतलब होता है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, जैसे ही आप किसी इंस्टीट्यूट से अपना सर्टिफिकेट लेकर आते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि आप you are eligible for further studies, दूसरे कॉलेज में आप ले सकते हैं admission. Aadhaar card, U I D A I का जो भी आपका होता है, मेडिकल सर्टिफिकेट यार अभी रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे ही आप ऑफलाइन जाएंगे इंस्टीट्यूट के अंदर तो आपको वहाँ पे पे जो है जमा करना पड़ेगा जो भी आपका मेडिकल सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। और आप जो अपने डॉक्यूमेंट है तेईस बार उनसठ तक के जो है जमा कर सकते हैं, यानी कि आप दो तारीख रात तक लेट नाइट तक जमा कर सकते हैं। ये जो नोटिस है आप इसको केयरफुल पढ़ें कि जब आप जो है पेमेंट कर रहे हैं तो आप जस्ट इस इस मेथड से कर सकते हैं, लेकिन आपके पास अच्छी इंटरनेट एक्टिविटी होनी चाहिए। और अगर जब आपने रजिस्टर कर दिया हो, ठीक है, तो आपके पास एक नोट मतलब ईमेल और मैसेज आ जाएगा, यू आर सक्सेसफुल रजिस्टर्ड, ठीक है। तो यार इंडक्शन प्रोग्राम हो रहा है, ठीक है, पाँच तारीख से, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आ रही है दो साल से बच्चों को कि यार ये मतलब आप ऑफलाइन नहीं आ सकते, ठीक है, मतलब आ सकते हो विजिट देखने वेखने आ सकते हो, लेकिन हाँ due to COVID nineteen situation आपकी क्लासें सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही लगेगी।
आपके जो भी प्रोग्राम हो गए, चाहे वो इन, जैसे आपके लेबोरेटरीज वगैरह वगैरह सारे के सारे ऑनलाइन ही होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, टीचर लोग जो है आपको वीडियो बना के वीडियो के अंदर आपको दिखा देंगे, लाइव कैमरा की मदद से आपको जो भी प्रोग्राम होते हैं वो दिखाए जाएंगे। ऐसा इश्यू नहीं है कि आपको वीडियो एनिमेशन है और जैसे ही मतलब आपको कैमरा की मदद से सारा सब कुछ दिखाया जाएगा, लेकिन आप फिजिकली उसको टच नहीं कर सकते, ठीक है, ऑनलाइन ही देखना पड़ेगा, ठीक है। आपकी जो भी अभी तो फ्रेशर्स पार्टी भी होगी, ठीक है, तो खूब ढंग से मनाइएगा फ्रेशर्स पार्टी को, ठीक है। और यार क्लासें स्टार्ट हो रही है छः दिसंबर से, के इंडक्शन प्रोग्राम भी आपका होगा। इंडक्शन प्रोग्राम के अंदर आपको जनरली जो भी आपकी फैकल्टी होती है, जैसे बड़ी जो फैकल्टी होती है आईआईटी से है, चाहे आपके जैसे इसरो से भी कुछ करवाए जाए प्रोग्राम वगैरह, ठीक है, ऐसा ऐसा कुछ मतलब होता है, ठीक है। इंडक्शन प्रोग्राम के अंदर जनरली आईआईटीज के अंदर भी बड़े बड़े जो अच्छे अच्छे प्रोफेसर प्रोफेसर होते हैं वो क्लासें कंडक्ट करते हैं, चाहे एनआईटी हो, ठीक है। और यार ठीक है, जस्ट पेमेंट का ही था एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम, ठीक है। तो जस्ट आप और अगर आपकी पेमेंट जो पेमेंट प्रॉब्लम है तो जस्ट उसका कोई वैसे सॉल्यूशन नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपको स्कॉलरशिप वगैरह मिलनी चाहिए तो वो जो भी है इसने साफ साफ लिखा है कि आपको रिफंड मिल जाएगा आफ्टर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो भी आपकी स्कॉलरशिप वगैरह बनती है, ठीक है, आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह है कुछ कुछ, तो उसके बेसिस पे मिल जाएगा। लेकिन हाँ, पहले तो आपको देना ही पड़ेगा इतना, ठीक है। अगर आप एलिजिबल हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा है कि based on parental income will be applicable only after the verification of parental income, refund हो जाएगा, ठीक है, if any will be initiated, ठीक है। तो ओके स्टूडेंट, thank you.